नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर गोटम, मेरा मेडिसिन एंड हेल्थ चैनल में आप स्वाभी का हर्दिक स्वागत है दोस्तों, आज एक सिजनल मेडिसिन के बारे में आपको जानकारी देंगे और अज एक कॉफ्शिरप के बारे में आपको बाताएंगे जिस कॉफ्शिरप के इस्तेमाल करने के बाद आपको होने बला, दो तारा के खासे से ही छुटकरा मिल जाएगा सिर्प एक ही दबाई के सहरे में आपको चाहे ओ ड्राई कॉफ हो, इलर्जिक कॉफ हो या productive कौफ हो या मुकस बाला कौफ हो दोनों ही खासी के लिए आपको एकी सिरफ का इस्तेमाल करने से ही फायदा मिलेगा तो दोस्तों आई ये सुरू करते हैं आज का पोहुत अच्छे और फायदे मौन्थ कौफ सिरफ के बारे में जानगारी तो दोस्तों आज का वीडियो सुरू करने से पहले जिस दावाई के बारे में आप जानकारी देंगे सबसे पहले आपको उसको इमेज देखाता है दोस्तों ये रहा उस दावाई का इमेज ये थोड़ा छोटा छोटा लिखा हुआ है इसलिए एक से मालूम नहीं चलेगा लाग रहा है मैं इसका इमेज वीडियो में पेश्ट कर देंगे आप देख लेना दोस्तों ये मैनकाइंट फार्मासिटिकल का दवाई है इसका नाम है मैगनेटस ए कॉप शिरप म ए जी एन ए टी यू एस एस मैगनेटस ए कॉप शिरप दोस्तों ये एक कॉम्मिनेशन बाला दवाई है इस सिरफ का सबसे अच्छा जो बात है इसमें दोनों खासी के लिए या दोनों कॉप के लिए चाहे ओ ड्राइ कॉप हो चाहे ओ प्रोड़क्टिव कॉप हो दोनों में ये सिरफ अच्छा काम करेगा इसलिए एक बिष्ट कॉप सिरफ है दोस्तों इस सिरफ के अंदर तीनों दाबाई या सॉल्ट मिला हुआ है इसमें पहला जो दाबाई मिला हुआ है ओ ड्राइ या एलर्जिक कॉप के लिए उसका नाम है देसलोराटादिन 2.5 मिलिग्रम एबां इसके साथ आमब्रक्सल हाइड्रोकोलराइड 30 मिलिग्रम मिला हुआ है एबां इसके साथ गौफेंशिन आइपी 50 मिलिग्रम मिला हुआ है पार 5 एमल सिरफ में तो दोस्तों यह जो मैंकाइन फार्मसिटिकल का मैगनेटास यह कॉप सिरफ है यह सिरफ आपके ठंडी के बज़ाय से सोर्दी का बज़ाय से जो खासी होता है साथ इसाथ गौले में जो थोड़ा बहुत खुजली पौन या खिश-खिश होता है उसमें बहुत अच्छा काम करता है इसके साथ इसाथ आमारा सीने में जो कॉप जम जाता है जो कॉप निकल नहीं पाते है थोड़ा थोड़ा करके निकलता है फिर भी वो सांस नाली में रहे जाता है इसलिए आमें अच्छा नहीं लागता है अमारा सीने थोड़ा भारी-भारी सा लागता है अमारा जो ब्रेथिंग डिफिकल्टी होता है छास लेने के लिए भी दिक्कत मैसुझ होता है तो इस समुष्चा में भी ये दावाई बहुत अच्छा काम करता है अमारा सीने में जमा हुआ कॉप को निकलने के लिए वो ज हमारा जो म्यूका से उसको बाहर निकलने के लिए ये दावाई काम करता है एबंग इसके साथ-साथ हमारा जो ठांडी सोर्दी के बज़े से हमारा जो आख से पानी निकलता है नाख से पानी निकलता है एबंग छिंक आता है एबंग गौले में जो खुजली पौन हाता है जो ख्रस रहता है ठंडी के बज़े से उसमें भी ये सिरफ बहुत अच्छा कम करता है तो एकी साथ हमारा जो ठंडी लोसम सोर्दी चिंक उस के लिए भी ये दावाई असरोदार है रहां साथ हमारा जो सिने में जो कौप जौमा होता है जो मुकस जौमा होता है जिससे निकलने क लिए भी ये सिरफ मौदत करता है इसी तरह से ये सिरफ ड्राइकप, प्रोड़क्टिब कप, दोनों में ही काम करता है और ये सिरफ दोस्तों आप दिन में दो बार ले सकते है ये आपके जोरूरत के हिसाब से एक चामूश से दो चामूश तक आप पांच एमिल से लेके दोस एमिल तक पी सकते हैं ये खाना खाने के बाद ही आप इसके इस्तिमाल करना सुबह खाने का बाद एक बार रात में खाना खाने के बाद एक बार दोस्तो ये दाबाई इस्तिमाल करने से पहले आप थोड़ा सा हलका गौरुन पानी पहरे पी लेना उसके बाद दबाई पीने से बहुत अच्छा रिजल्ट देगा और दोस्तों ये जो दबाई आता है ये 100 ml का पैक में आता है ये जो 100 ml का MRP होता है वो सिर्फ 85 रूपिस तो दोस्तों चाहे उआपका सोर्दी के लिए खासी हो चाहे उआपका सिने में कॉप के लिए खासी हो तो आप हमेशा आपके पास राखिए ये Mankind Pharmaceutical का Magnetis A कॉप सिरप और दोस्तों ये दबाई जहे तो Mankind का है बहुत अच्छा कॉम्पानी का है इसलिए ये हर एक दबाई के दुकान या Medical Easter में मिलता है और आप चाहे तो इसे उनलाइन से भी पार्चेश कर सकते है तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लागता है तो जोरूर इसे लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब जोरूर कीजिएगा साथी साथ बिल आइकान को भी अक्टिवेट कर दीजिए क्योंकि मैं जब नौया वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा तो दोस्तों अज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार एंड जॉइ हिंद